और बहुत अच्छे का रिलेशन हमारा है बहुत अच्छी पढ़ाई चल लई होगी और एक चीज हमने देखा है बहुत हमको खुशी अंदर से फीर होई कि तुम लोग सारे लोग कोश्चन पुराने रिवाइस करना सुरू कर दियो जितने भी सिरीज कराये हैं सब रिवाइस होगा और तुम लोग रिवीजन करना सुरू कर दियो हो बात को हमारी मान लियो हो इससे बढ़िया बात कुछ भी नहीं हो सकती तो जितने भी कोश्चन कराते हैं बार बार रिवाइस करिए और जितना बढ़िया रिवाइस कर लोगे कोश्चन भी तैयार होंगे और NCRT मालूम है और एक कोश्चन तैयार करने में कितनी महनत लगती है ये भी तुम्हें मालूम होना चाहिए तो जब मैं तुम लोगों के साथ इतनी महनत कर रहा हूं तो कम से कम आप अपने लिए जरूर महनत करें आप अपने को धोका न दें लोग दुनिया को धोका देते हैं और अगर जो आप question को revise नहीं करोगे, NCRT बार-बार नहीं पढ़ोगे, इसका मतब आप swim अपने को धोखा दे रहे हैं, क्योंकि समय किसी का इजान नहीं करता है, समय एक-एक दिन करके सब निकलता चला जाएगा, और जहां के तहां आप रह जाओगे, इसलिए जुड़ जाएए, बात मेरी मान लेजिए, और ये तीन महिने आपकी लाइब के टर्निंग पॉइंट है, आप अपने को उचाईयों पर पहुँचाईये, अपने परिवार को उचाईयों पर पहुँचाईये, और एक सूरज के समान, पूरे हिंदुस्तान क्या पूरे वर्ड में आपकी चमक बिखरे, यही हम चायते हैं, और जैसा कि तुम्हें मालूम है, मास्टर सिरीज, पूरी बायों से कोश्चन एक साथ पूछते हैं, तो मास्टर सिरीज, के द्वारा पूरी बायों एक साथ हमारी तयार हो रही है, और रही बाद चैलेंजर सिरीज, और चैलेंजर सिरीज, हम चैप्टर वाइस करा रहे हैं, तो चैप्टर वाइस भी आपकी तयारी हो रही है, और पूरी सबजेक्ट भी एक साथ तयार हो रही है, जैसा कि तुमको मैंने बताया था हर वीक का विनर हम घोसित करते हैं तो इस वीक के भी विनर आ चुके हैं आपकी स्कीन के उपर आप देख सकते हैं और इस वीक का टाइंट टेबल भी आपके पास आ चुका है एक मार्च से टेस्ट सिरीज की प्लानिंग में कुछ चेंजिंग करेंगे एक दो NCRT के चैप्टर वाइस कोस्चन भी होगे फिर प्रीवियस जितने भी एयर से नीट स्टार्ट हुई है नीट के कोस्चन भी कराना शुरू कर देंगे ध्यान रखना तो NCRT के कोस्चन प्रस नीट एक्जामनेशन में जो कोस्चन आये हैं प्रीवियस यर उनको पूरा सॉल्व कराएंगे और कुछ ऐसे कोस्चन एक दो परसेंट जो NCRT के बाहर के हैं और कभी कदार पूछ ले जाते हैं एक परसेंट वो कोस्चन भी हम अपनी स्रीज में इंक्लूट करेंगे और य जो एक मार्श से सुरू करेंगे तो जुड़ जाईए लग जाईए और इस सभताव कि देखते हैं विंडर कौन कौन होंगे यह तो समय बताएगा और आज देखते हैं लडकीओ के बीच होगी टकर या लडकों के बीच होगी टकर या लडके और लडकिया आपस में भिडे ये भी हमको देखने को मिलेगा और सभी को मेरी तरफ से बेस्ट आप लग पहला कोश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है लगाईए ताकत और देखते हैं कॉल बनेगा चंपियन किसने सबसे पहले जवाब दिया है ये तो देखना पड़ेगा बेरी गोट बेरी गोट लग भग लग भग सबके एंसर सही है सोनम हमादुकर मिस्रा क्लासेस के उपर त्वारा बहुत बहुत स्वागत है बेरी गोट और देखते हैं इस कोश्चन का विनर कौन है इस कोश्चन का विनर कौन है इस देखते हैं कोश्चन नमबर वन का फस्ट एंसर सही है और सबसे पहले एंसर दिया है इजाज और ये पॉइंट गया है इजाज के खाते में इजाज थैंक्यू तुमारा खाता खुल चुका है बेरी बेरी तैंक्यू और जो आप सब के सही हैं जो आप सब के सही हैं इसले नाम किसी का नहीं ले रहे हैं और कोश्चन नमर दो आपके स्किन पर आ रहा है और लगा लीजिये ताकत दिखा दीजिये ताकत आपने कितनी अच्छी पढ़ाई की है NCRT की और नीट के लिए कितना आप प्रुपियर हैं ये नीट एक दोड का एक्जामनेशन है देखते हैं कौन कितना रेस मारता है सारी बातों का जवाब हमको मिल जाएगा कुछ समय के बाद कोश्चन नमबर दो और देखते हैं कौन बनेगा चंपियन आज का कोश्चन नमबर जरूर डालना कोश्चन नमबर जरूर डालना नहीं तो हमसे गलती हो सकती है जैसे नीता चोपला हाँ कोश्चन नमबर डाला है नीता चोपला ने चलिए question number 2 question number 2 का first answer सही है first answer which symmetry is found in the C-anemon तो by radial symmetry पाई जाते C-anemon में नंदिता सही answer मोननागर सही answer आस्पियस के सही answer नीता चोप्ला सही answer वरुन सही answer इरफान असलम सही answer अरपासन सही answer सभी के answer सही आ रहे हैं नविता गलत answer तुमने दिया है अनलाग भर्मा सही answer और question number 2 question number 2 का answer फिर से इजाज का आया है इजाज very good तुमारे दो point हो चुके है और अगर आपको मुकाबला करना है और आप race में आना आगे चाहते हैं तो आपको अभी से तयार होना पड़ेगा नीट के इतिहास में पहला दंगल पहली बार हो रहा है इस type का और उसका पूरा फाइदा आपको उठाना चाहिए और आप लोग उठा भी रहे हो question number 3 आपकी screen पर आ रहा है और आगया है question number 3 question number जरूर आप type करें अपने question के आगे question number 3 आपकी screen पर आपके लिए आ चुका है question बहुत मज़ेदार है question यह कह रहे है question यह कह जाता है which question यह है till death we do not part is symbolized by तो यह का answer U-plactyla है U-plactyla है मतलब question number 3 का second answer सही है अब हमें देखना है question number 3 का second answer सबसे पहले किस ने दिया question number 3 का second answer सबसे पहले question number 3 का second answer दिया है नविता ने दिया है उसके बाद नीता का आया है नविता very good नविता question number 3 का second answer सही है और नविता ने भी अपना खाता खोल दिया है नविता नविता ने अपना खाता खोल दिया है very good जितनी तारीब करें उतनी कम नविता का भी खाता खोल चुका है तो question number 3 का second answer सही है question number 4 आपकी screen पर आपके लिए आ रहा है which app the following is a silent date मतलब question पुछा गया है इन में से कौन silent date है question number 4 अब आपको बताना है कौन silent date है question number 4 आपके सामने आ चुका है किसने कितनी अच्छी तयारी की है मीनू मिस्रा क्लासेश चैनल के उपर आपका बहुत बहुत स्वागत है और question number 4 का second answer सही है और देखते है question number 4 का second answer किसने दिया है question number 4 का second answer सबसे पहले चार का second answer इरफान असलम चौधरी ने दिया है नहीं इसलाप वो तो तीन का दिया है अरफा हसन का जवाब आया है बेरी गुट अरफा हसन उसके बाद बुस्रा इजाज काया उसके बाद नीता सिरीज का मास्टर सिरीज का किसने कितनी बढ़िया की है तैयारी ये तो समय बताएगा लग जाएए जुट जाएए विनर के रास्ते पर चल दीजिए कोश्चन नमर पाँच आपकी स्कीन पर आ चुका है कोश्चन नमर पाँच कौन बनेगा चंपियन कौन बनेगा चंपियन किसने कितनी की है तैयारी योट्यूब के इतिहास में पहरी बार तो कोश्चन नमर पाँच का सेकंड एंसर सही है और देखते हैं कोश्चन नमर पाँच का सेकंड एंसर किसने दिया है इजाज का एंसर आया है कोश्चन नमर पाँच का सेकंड एंसर तो ये पॉइंट इजाज के खाते में जाएगा इजाज के तीन पॉइंट हो चुके है नविता का एक पॉइंट हसन का एक पॉइंट इजाज के तीन पॉइंट इजाज फिर से वही रभतार वही इजाज सामने आ रही है नजर और कौन बनेगा champion इसका रिजल्ट आज तो मालूमी ही हो जाएगा और सटर्डे को या संडे को पूरी दुनिया देखेगी कौन बना है विनर इसने पूरी ताकत लगाईए तो कोश्चन नमबर पाच का सेकेंड एंसर सही है कोश्चन नमर छे आपकी स्कीन पर आपके लिए और देखते हैं कौन बनेगा चंपियन किस में कितनी दम है पूरी ताकत लगा दीजिए और क्योंकि कोश्चन नमर छे आचुका है सबके मिले जूले answer आए हैं सबके मिले जूले answer आए हैं correct 100% किसी का नहीं है क्या है round warm differ from flat warm in having round warm के अंदर pseudo silk cavity पाई जाती है flat warm के अंदर pseudo silk cavity नहीं पाई जाती है तो कुश्च नमर छे का फर्स्ट एंसर सही है प्रांजल सही एंसर आस्पियस के सही मीनू सही एंसर है रोहन गोविश सही एंसर वरुन सही एंसर बुष्णा इजास सही एंसर मुनानागर सही एंसर नंदिता गलत एंसर नंदिता गलत एंसर नविता सही एंसर और अनराग वर सही एंसर बेरिगोट नीता चोपला गलत एंसर अर्पा हसन सही एंसर सबसे पहले अर्पा हसन का यह है तो यह पॉइंट अर्पा हसन के खाते में जा रहा है अर्पा हसन के दो पॉइंट हो चुके हैं बेरिगोट जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी खोलिए क्योंकि जैसे जैसे question आगे बढ़ेंगे संगर्स बढ़ता चला जाएगा जैसे question number seven आपकी skin पर आ चुका है question number six का first answer question number seven आपकी skin पर आ चुका है how many number आप labium in carcruach carcruach में labium का number कितना होता है question यह है question number seven आपकी skin पर आ चुका है question number seven आपकी skin पर आ चुका है रोहन गोविच सही answer मीनू तुमारा answer गलत हो चुका है आस्पियस के सही answer वरुन सही answer बुस्राइजाज गलत answer आ चुका है प्रांजल गलत answer प्रांजल का गलत answer है और वरुन सही answer अनराग बर्मा गलत answer नविता सई अंसर, मोना नागर सई अंसर, प्रांजल सई अंसर, अच्छा मोना नागर का सब चे पहले ज्वाब आया है और खाता खुल चुका है, मोना नागर के बाद नविता का अंसर आया है, तो मोना नागर ने अपना खाता खोल दिया है, बेरी गुट मोनानागर थाइंक्यू तुमारा खाता खुल चुका है और अब अपने खाते को आगे बढ़ाएं जल्दी जे सल्दी आगे बढ़ाएं ये गलतिया क्यों हो रही है ये बात मेरी समझ में नहीं आती है इजाज गलती तुमने क्यों की है फ्लैम सेल और एक्स्क्रीटी आरगन साफ प्लेटी हलमेंथीज प्लेटी हलमेंथीज है इजाज तुमने क्यों गलत किया था पहली बार वो तो अब दूसरी बार आप अंसर दे रही है सही चलिए कोश्चन नमर आठ आपकी स्कीन पर फर्स्ट एंसर सही है कोश्चन नमर ठापकी स्कीन पर आ चुका है कोश्चन नमर आठ यह है सी हेर इस पहला अप्सन एपलीस या दूसरा सीपिया तीस्वा पाइला नेस्ट तिरेडो अब देखते हैं किस-किस का एंसर सही है कोश्चन नमर एट का फर्स्ट एंसर सही है कोश्चन नमर एट का फर्स्ट एंसर स और जितेश कुमार सही एंसर रोहन गोविश सही एंसर आस्पीस के सही एंसर नंधिता सही एंसर Question No.8 Nita Saeed answer, Navita Saeed answer और सब से पहले Question No.8 का Saeed answer दिया है Mona Nagar ने very good Mona Nagar Mona Nagar अपने score को लगातार आगे बढ़ाती हुई Mona Nagar अपने score को लगातार बढ़ाती हुई तो question number 8 का first answer सही है question number 8 का first answer सही है see here का दूसरा नाम क्या है एप प्लीस या है तो question number 9 आपकी screen पर जल्दी से खाता खोलिये जिन लोगों के बचे हैं मैच को आगे बढ़ाईए जितना आप देर करोगे आपके लिए उतना मैच टप होता चला जाएगा और very good very good question number 9 आपकी screen पर आचुका है question number 9 आपकी screen पर आचुका है और जो आप सब लोगों ने दिया है question number 9 two feet are characteristic structure आप two feet किसका character है starfish का है मतलब phylum echinodermetra का है question number 9 का first answer सही है इसनेहल पांडे बहुत लेट क्लास जॉइन किये हो हुई इसनेहल पांडे बहुत लेट क्लास तुमने जॉइन किये हुई और अरफाहसन सही एंसर भुस्राइजाज सही एंसर इसनेहल पांडे सही एंसर नविता सही एंसर वरुन सही एंसर रोहन गोविश सही एंसर बेरी गुट और मोलानागर सही एंसर और आस्पियस के गलत एंसर नंदिता सही एंसर और जितीश कुमार सही एंसर और सब से पहले जितीश कुमार का एंसर आया है और जितीश कुमार ने मिस्सा क्लासे चैनल के उपर पहली बार और हम चाहेंगे कि आप इस week के winner में जरूर सामिल हो, हम चाहेंगे इस week के winner में तुम जरूर सामिल हो, और सबही सामिल हो, ये मेरी ऊपर वाले से प्रातना है, बस लगे रहिए, जुटे रहिए, जैसे आज खाता खुला है, आप एक दिन मिस्ताbuild classes के winner भी बनोगे, हो सकता है आज बन जाओ और हो सकता है नीट में तुम टाप भी कर जाओ कुछ नहीं कह सकते हैं जो लगा रहता है वो जंग जीतता है और question number 10 के लिए आपको लगना होगा और दिखाना होगा क्या कितनी तैयारी आपकी है जो टिये लगिये question number 9 10 आपकी स्कीन पर आ चुका है question number 10 नीट के इतिहास पर नीट के इतिहास में पहली पार योट्यूब के उपर नीट के लिए ऐसा प्रोग्राम ऐसा दंगल पहली बार हो रहा है question number 10 का second answer सही है रोहन गोविश सही अंसर वरुन सही अंसर मीना सही अंसर नीता चुप्रा सही अंसर इस्निहल सही अंसर अनलाग सही अंसर नविता सही अंसर और अरपासन सही अंसर मुनानागर सही अंसर और बुश्रा इजास सही अंसर जितेश सही अंसर प्रांजल सही अंसर आर्श्पिय मेतने अपना खाता खोल दिया है बेरि गोलर्ट और मिल से चै prawn बार तुमने अपना खाता खोल्टकम है फरस्ट रहए इसलिए घ्टा को लेट animal is cold bladed देखेए इसनेक क्योंकि स्नेक देखें फिशेश एमपीएंच और रेब्टाइल्स यह cold bladed होते हैं और मैमलस और बिर्ड्स वार्म बलेडड़ होते हैं तो स्नेक रेप्टाइल्स में आता है यह cold bladed है और बाकी सब warm bladed में हैं तो question number 10 का second answer सही है और सभी ने ज्वाब भी सही दिया है very good जितनी तारीब करो ती कम और question number 11 आपके लिए आ चुका है question number 11 आपकी स्कीन पर आपके लिए आ चुका है लगिये जुटिये लगिये जुटिये और जल्द बाजी में कहीं answer गलत न कर दे question number 11 आपके स्कीन पर आ चुका है नीता जल्दी से जल्दी आप अपना खाता खोले इसने हल जल्दी से जल्दी खाता खोले जितना जल्दी हो सके और question number 11 11 question number यह है intracellar compartment do not occurs in मतब intracellar compartment किसमे नहीं पाय जाते हैं तो प्रो करियार्स में intracellar compartment नहीं पाय जाते हैं question number 11 का first answer सही है तो जितेश्ट नमारा सही answer है और वरुन सही answer मीना सही answer नीतु सही answer इसनेहल सही answer नंदिता सही answer रोहन सही answer और अन्राग वर्मा सही answer नविता सही अंतर और आस्पियस के सही answer प्रांजल सही answer मौनानागर सही answer इजाज सब्चे पहले सही answer आया है इजाज का तो इस question का मार्क इजाज के खाते में जा रहे हैं और इजाज के चार पॉइंट हो चुके हैं अगर आपको टक्कर देनी है संघर्स करना है विजेता वनना है तो आपको लगातार मेहनत करनी होगी क्योंकि गलतिया हो रही है गलतिया देके ये question गलती के लाइक नहीं था और फिर भी ये गलत किया है जैसे अरपा आसन ने गलत किया है जितीस ने गलत किया है और इसनिहल पांडे ने गलत किया है और जिते इस ने गलत किया है तो कुल मिला करके लोगों ने गलत किया है बाद ने इस नहल पांडे ने अपने अंसर को करेक्ट करके दुबारा पब्लिश किया है लेकिन पहली बार गलत किया है तो inter-seller compartment do not occur sin तो pro careers में नहीं पाय जाता है तो question number 11 का first answer सही है Q12 आपकी स्कीन पर आपके लिए आ चुका है Q12 आपके लिए आपकी स्कीन पर आ चुका है और देखते हैं किसका जवाब सही आता है Q12 Q12 देखते हैं कौन बनेगा चम्पियन और किसने NCRT कितनी बढ़िया तयार की है इन बातों क्यों भी मिलेगी है मैं जानकारी किस व्यक्ति ने NCRT कितना बढ़िया तयार की है उन सभी बातों का हमें जवाब मिल जाएगा अभी अभी कुछ समय के बात बहुत लोगों का एंसर गलत आया है एक आत का नहीं बहुत लोगों का answer गरता है question number 10 का question number 11 का question number 12 का first answer सही है dismosomes are concerned with dismosomes का संबन्द किस से है cell adherence से है cell adherence से है और अगर जो आप tissue type tissue में देखोगे तो ये point मिल जाएगा NCRT 11 में ये question गलत नहीं होना चाहिए था गलत किस किस का हुआ है जैसे मीनो का गलत हुआ था और वरुन का गलत हुआ है वरुन का गलत हुआ अरफाहसन का गलत हुआ रोहन गोवित का गलत हुआ है इसनिहल पांडे का गलत हुआ है नविता का गलत हुआ है नीता का गलत हुआ है और बोला नागर का गलत हुआ है इजाज का गलत मतब कई लोगों के ये question गलत हो रहे है इसका मतब NCRT हमारी कहीं कहीं कमजोर है ये इस textual organization आप animals में आप जाइए tissue में जाइए और ये पहले page पे ही लिखा है cell कौन कौन से junction के दौर आपस में जुड़ती है वहीं से ये question मैंने उठाया है dismosomes are concerned with the cell adherence से concerned है और ये गलतिया हमें ये प्रूब कर रही है कि NCRT जितना बढ़िया तयार होनी चाहिए उतनी अच्छी तयार है नहीं तब ही तो ये गलतिया हो रही है region कोई भी हो हम region पे नहीं जाते हैं हम answer पे जा रहे हैं क्योंकि एक भी question NCRT के बाहर का नहीं है चलिए question number 12 का first answer सही है question number 13 आपके लिए आपकी skin पर आ रहा है question number 13 आपके लिए आपकी skin पर आ रहा है question number 13 very good very good very good point सभी अच्छा point नहीं दिया अभी देख लेंगे प्रांजल अभी देख लेंगे question number 12 का answer किस ने दिया है अभी देख लेंगे दो मिनट रुक जाईए point अभी देदेंगे प्रांजल बस दो मिनट रुक जाईए question number 13 का आप answer दिजिए हम अभी देख लेंगे बिल्कुल परिशान न हो question number 13 का देखते है first answer सही है question यह है the latest model for plasma membrane is fluid mojaic model सबसे latest है question number 13 का first answer सही है अब देखते है question number 13 का सबसे पहले answer किस ने दिया सबसे पहले question number 13 का इजाज ने answer दिया है और इजाज के खाते में जा रहा है question number 12 का देखते हैं सबसे पहले किस ने दिया था question number 12 question number 12 का सबसे पहले प्रांजल का answer आया था प्रांजल क्या तुमने देख लिया था इसलिए बेचेन थी प्रांजल का एंसर आया था तो प्रांजल का भी खाता खुल चुका है very good प्रांजल और जिनके खाते नहीं खुले हैं वो जल्दी से जल्दी अपने खाते खुले हैं और question number 12 का first answer है अच्छा प्रांजल ने का आपने देख लिया था तो तुम्हारा खाता खुल चुका है तो question number 12 का point तुम्हारे खाते में गया है question number 13 का point इजाज के खाते में गया है very good चलिए जैसे जैसे मैं चागे बढ़ रहा है संगर्स बढ़ेगा जैसे जन्दिता का एक point है जितेश का एक point नविता का एक point और मोना के दो point है प्रांजल का एक point है और हसन अरपा हसन के दो point है इजाज के चार point है और अगर तुम्हें टकर लेनी है इजाज से तो खुल के मैदान में आईए और जम करके आप टक कर दीजे और जो भी लोग नए हैं मिस्रा क्लासेश चैनल को सब्क्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर लिजे और वीडियो को अपने अपने ग्रूप में सेर कर लिजे वीडियो को अपने अपने ग्रूप में सेर कर लिज बुष्रा एजाज आपके पांच पॉइंट नहीं हाँ पांच पॉइंट सुरी हम ते चार चार दो बार लिख दिया है 4 चार ने दो बार लिख लिया था ।has लिए 4 मुख से निकल गया तोवारे 5 पॉइंट है 100 % सही है क्योंकि हमने 4-4 तू बार लिख दिया था पाँच पॉइंट आपके है और question number 13 का first answer सही है latest model for plasma membrane is fluid mojack model जो single और Nicholson ने दिया था question number 14 आपके लिए आ रहा है कौन बनेगा champion किस ने कितनी अच्छी तयारी की है यह तो समय बताएगा question number 14 आपकी स्कीन पर आ चुका है कौन बनेगा champion समय बताएगा question number 14 very good very good question number 14 question number 14 का third answer सही है मिनू तुमारा answer सही है एजाज सही answer है इसनिहल पंडे सही answer नंता सही answer रोहन गोविश सही answer वरुन्च सही answer और प्रांजल तुमारा answer गलत हो चुका है मोनानागर सही एंसर, नीता चोप्रा सही एंसर, अनुराग बर्मा सही एंसर, नविता सूरे सही एंसर और भुसरा का गलत एंसर हो गया है और अर्पा हसन सही एंसर, बेरिगोट और ये point भी अर्फाहसन के खाते में जा रहा है क्योंकि अर्फाहसन ने सबसे पहले जौब दिया है very good अर्फाहसन तो इजाज के 5 point और अर्फाहसन के 3 point इजाज और अर्फा दोनों में कौन बड़ा है और कौन छोटा है इजाज और अरफाहसन दोनों में बड़ा कौन है और छोटा कौन है जंदी बताइए तब तक कोश्चन नमबर 15 आपकी स्कीन पर आ रहा है कौन बड़ा है कौन छोटा है अरफा छोटी है दोनों में सैतान कौन ज़्यादा है दूसरा कोश्चन का जवाब देने के बाद बताईए अरपा सैतान जदा है या इजाज सैतान जदा है दोलों में सैतान कौन है कोश्चन नमर 15 आपकी स्कीन पर आ चुका है और इजाज ने कहा है कि अरपा सैतान है और अरफा असल ने कहा इजाज दीदी सैतान है चलिए देखते हैं आज जो विनर बनेगा वो कम सैतान है और जो नहीं बनेगा वो ज़ना सैतान है और लगाईए ताकत और प्रूब करिए कौन सैतान है और कौन नहीं सैतान है हमने एक चैलेंज तुम लोगों के सामने दे दिया है क्योंकि दोनों लोगों ने कहा इजाज ने कहा अरफा सैतान है अरफा ने कहा इजाज दीदी सैतान है तो हम अब दोनों कर लेंगे टेस्ट जो आज का चंपियन होगा वो कम सैतान होगा और जो चंपियन नहीं बनेगा वो ज़्यादा सैतान होगा तो पूरी ताकत लगाईए क्योंकि दोनों बहनों के बीच के वल दो पॉइंट का डिफ्रेंस है और कोश्चन भी 15 सेस बचे हैं भरपूर आपके लिए टाइम है दोनों बहनों के लिए और प्रूब करिए या देखते हैं कोई दूसरा आता है मै गलत हो चुका है मीनूस तुम्हारा एंसर गलत हो चुका है और देखते हैं किसका एंसर सबसे पहले आया है सबसे पहले सबसे पहले नविता का आया है बेरिगोट नविता बहुत देर बाद तुमने दुबारा एंसर सही दिया है नविता के खाते में यह पॉइंट गया है और इस चैलेंज को इजाज ने स्विकार कर लिया है अरफा अरफा लग जाएए इजाज ने चैलेंज को स्विकार कर लिया है और question number 16 आपकी स्कीन पर आ चुका है सब लोग जुटिये और नीता हमको वही नीता चाहिए जो कल नीता थी बतब सटर्डे को नीता थी आज की नीता हमें नहीं चाहिए कल सटर्डे वाली नीता हमें मिले इसने हल सटर्डे वाली इसने हल हमको मिलनी चाहिए आज की नहीं जिस तूपान से सठलडे में खेला था उसी तूपान को आज रिपीट करिए फिर से नीता उसी तूपान को रिपीट करिए और question number 16 16 का third answer सही है थर्ड answer सही है 16 का वरुन तुमारा answer गलत है इजाज गलत answer है रोहन गोविद गलत answer आस्पिस के गलत answer नवीता सही answer मोलानागर गलत answer मोलानागर गलत answer प्रांजल सही answer इस्नियल सही answer और नीता चोप्णा को जैसे मैंने याद किया नीता चोपड़ा ने अपना तुरंत खाता खोला बेरी गुट नीता जितनी तारी प्रोत्नी कम हमने तुम्हारा नाम लिया और तुमने तुरंत उपस्तिती दिखा दी है हाँ अरपास नीता ने हमारी आवाज को सुन लिया है नीता ने हमारी आवाज को सुन लिया है जैसे ही हमने कहा है और डीता ने अपना खाता खोल दिया है इसी प्रकार से सब लोग सुनिये मेरी आवाज को और खाता खोलिये और आज के विनर बनिये और समय बताएगा कौन रहेगा आज का चंपियन पूरी ताकत जोग दीजे क्योंकि ऐसे मौके बार बार नहीं आते हैं इस मौके का पूरा फाइदा उठाइए पूरी ताकत के साथ Q17 आपका आपकी परिछा लेने के लिए आ चुका है और देखते हैं Q17 में कौन पॉइंट भटूरता है Q17 आपकी स्कीन पर है Correct sequence of stages in cell cycle is Cell cycle की correct stages क्या है Q17 का first answer सही है देखते हैं सबसे पहले first answer किस ने दिया है Q17 का first answer सबसे पहले नीता चोप्रा ने दिया है और नीता चोप्रा ने मेरी आवाज को जबजस्त तरीके ससना है और इस निहल जल्दी से जल्दी आप answer दे जल्दी से जल्दी answer दे हमको वही नीता और इस निहल चाहिए जो Saturday को थी और इजाज और अरफा तुमने चैलेंज को स्विकार किया है इस बात को मत भूलना और नविता टक कर दीजे बोना टक कर दीजे भेंकर टक कर दीजे और देखते हैं कौन बनेगा चंपियन योट्यूब के इतिहास में नीट के लिए पहली बार ऐसा दंगल चलना है तो कोvention नमरmond 17 का फरस्ट एंसर सही है अब देखते हैं 18 कोश्चन मैं कौन देता है जवाब बारा कोश्चन बचे हैं बारा कोश्चन बचे है अभी पूरा मौका है आपके पास जंग जीतने का लगा लीजिये ताकत अभी पूरा मौका तुम्हारे पास है जंग जीतेंग बेरी गोट बेरी गोट question है enzyme which help in electron transfer कौन सा enzyme electron transfer में help करता है तो कौन सा answer है question number 18 का first answer सही है cytokrome सभी ने मेरी समझ से cytokrome लगा है आरफा आसन को छोड़ करके आरफा आसन का answer गलत हो चुका है और question number 18 का सबसे पहले इजाज ने answer दिया है तो ये point इजाज के खाते भी जा रहा है इजाज के 6 point हो चुके है बेरी गोट इजाज तुमारे 6 point हो चुके है और अगर जो इजाज का मुकाबला करना है इजाज के तूफान को रोकना है इजाज की आधी को रोकना है इजाज की आग को रोकना है तो आपको इजाज से टक कर लेनी पड़ेगी और मैदान में आईए दुनिया में असंभव कुछ नहीं होता है हर चीज संभव होती है अगर सच्ची मन से आप प्रयास कर लें तो और question number 19 इसी उमीद के साथ में फिर से आ रहा है question number 19 देखते हैं कौन बनेगा champion किस में कितनी दम है पूरी ताकत लगाईए 19 question आ चुका है question number जरूर लिखिये अगर किसी ने question number नहीं लिखा है तो उसका answer consider नहीं किया जाएगा question number 19 आपका है wisdom teeth in mind are mind के अंदर wisdom teeth कितने होते हैं चार होते हैं एक उपर इधर एक इधर एक इधर एक इधर तो चार होते हैं इन्हें अक्कल दाड करते हैं और ये vestigial teeth होते हैं तो question number 19 का first answer सही है मतलब first answer सही है मतलब number आप wisdom teeth in mind 4 होते हैं और first answer सही है और देखते हैं 19 का first answer सबसे पहले दिया किसने है सबसे पहले 19 का नविता ने answer दिया है और नविता ये point तुमारे खाते में जा रहा है और तीन point तुमारे हो चुके हैं आरफा हसन के बराबर पहुँच चुकी हो अगर तुमको आज का winner बनना है तो आपको इजाज की टकर लेनी पड़ेगी सोच समझ करके fast answer दीजिए और आगे बढ़िए और इसने हल जल्दी से जल्दी आप अपना खाता खोलें देर मत करें और question number 20 आपकी skin पर आ चुका है RQ आप carbohydrate will be Carbohydrate का RQ क्या है Question number 20 आपकी skin पर आ चुका है Very good, very good, very good, very good, very good और Very good, कुछ लोगों का answer केवल एक candidate का गलत हुआ है और पहासन तुमारा answer गलत हुआ है Question number 20 का first answer सही है और बुश्रा इजाज ने सब से पहले answer दिया है तो ये point बुश्रा इजाज के खाते में जा रहा है तो बुश्रा इजाज के 7 point हो चुके है और अगर आपको ये series का champion बनना है नीट के इतियास पे पहली बार नीट के लिए KVC खिलाए जा रहा है कौन बनेगा champion और अगर जो आपको आज का champion बनना है तो आपको champion जैसा खेलना होगा तो question number 20 का first answer सही है अरपा इस टाइब की गलती मत करिये क्योंकि ये question बहुती आसान मैंने पूछा था और आसान question में देखना चाहते थे किसकी गलतिया होगी और अरपा आसन गलत कर बैठी और question number 21 आपकी स्कीन के सामने है अगर champion बनना है तो champion जैसा खेलना होगा और दुनिया में असंभव कुछ नहीं होता है everything is possible everything is possible सब कुछ संभव है अगर तुम चाहोगे तो तुम चाहोगे तो सब कुछ संभव है question number 21 आपके सामने है question number 21 का fourth answer सही है तो fourth answer सही है और पांजल गलत answer भरुन गलत answer नंदिता गलत answer और मोननागर गलत answer अनलाग गलत answer रोहन गोविद गलत answer और नविता ने सब से पहले सही answer दिया है नीता गलत answer इजाज गलत answer बहुत सारे लोगों के गलत answer आये हैं और नविता ने सही answer दिया very good नविता तो ये point नविता के खाते में जा रहा है और नविता के कितने point हो चुके है तीन पॉइंट हो चुके है नविता तुमारे तीन पॉइंट हो चुके है बेरी गुट जहाँ पर सारे लोगों के एंसर गलत आ रहे है वहाँ पर तुमारा एंसर सही आ रहा है तो question number 21 का फूर्थ एंसर सही है question number 22 नविता के 4 पॉइंट है अच्छा हाँ ठीक है तुमारे चार पॉइंट है बेरी गुट हाँ तुमारे चार पॉइंट हो चुके हैं आगे देखते हैं तो इस्कोल बता दे रहा है नविता के चार पॉइंट है मोना नागर के दो पॉइंट प्रांजल का एक पॉइंट जितेश का एक पॉइंट नंता के एक पॉइंट नीता के दो पॉइंट अर्पा हसन के तीन पॉइंट है और इजाज के साथ पॉइंट है अभी सब कुछ संभव हो सकता है नव कोश्चन अभी बाकी है लग जाईए जुट जाईए कस के और बन ज वीक के कितने बार चंपियन रहे हैं और कितनी बार आप अच्छा परफार्वेंस दिये हैं केवल ये मैच आप तक नहीं रहेगा बहुत सारे लोग इस परफार्वेंस को देखेंगे और देखते हैं सबसे पहले जौब किस ने दिया है सही question number 22 question number 22 का third answer सही है third answer सही है अब देखते हैं सबसे पहले third answer किस ने दिया 22 का 22 का सबसे पहले third answer इजाज ने दिया है और ये point इजाज के खाते में जा रहा है इजाज के 8 point हो चुके हैं very good इजाज इजाज लगातार आगे की तरफ बढ़ती हुई तो question number 22 का third answer सही है question number 23 आपकी skin पर आ रहा है अगर विजेता बनना है तो अभी कुछ भी नहीं विग्ड़ा है और आप जम करके जाब दे सकते हैं क्योंकि अभी 7 question बाकी है साथ question बाकी हैं बहुत question बाकी है और अगर तुम्हे विजेता बनना है तो जौब सही देने होगे अगर विजेता बनना है तो जौब सही देना होगा और question number 23 Q23 का answer है 4 Q23 का 4th answer सही है 4th answer सही है तो रोहन घलत answer RPS के सही answer और रागहोर सही answer मिश्रा क्लासेश चैनल के उपर आपका बहुत-बहुत स्वागत है और आपने आते ही सही answer भी दिया है तो Q23 का 4th answer सही है अब 23 का सबसे पहले answer किस ने दिया है इस बात को देखना पड़ेगा 23 का सबसे पहले answer इजाज काया है उसके बाद नविता काया है उसके बाद प्राजल्स रिकाया है तो इजाज के खाते में ये point जाएगा इजाज के 9 point हो गए है तो question number 23 का fourth answer सही है मतलब vestibular apparatus ये question 2015 में NEET में आया था उस समय NEET नहीं होती थी AI PMT के नाम से exam होता था All India PMT उसका question है तो question number 23 का fourth answer सही है चलिए question number 24 की तरब हम बढ़ रहे हैं और देखते हैं हर question आपको challenge champion की तरब ले जा रहा है आप champion की तरब आप जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं ये तो आप पर depend है अगर जो आपने अच्छे से तयारी की है तो champion की तरब जा रहे हो और अगर जो आपने अच्छे से तयारी नहीं की है तो champion की तरफ नहीं जा रहे हो जल्दी से जवाब दीजे जल्दी से जवाब दीजे जल्दी से जवाब दीजे answer सही type करिए asps के question number type कर दिया है लेकिन answer नहीं दिया है question number 24 24 का फूर्थ answer सही है अब देखते हैं 24 का फूर्थ answer किस ने दिया है question number 24 का फूर्थ answer किस ने दिया है ये बात मुझे देखना पड़ेगा question number 24 का फूर्थ answer किस ने दिया है four answer सब से पहले आया है question number 24 का फूर्थ answer किस ने दिया है ये बात मुझे देखना है अब देखे हमको तुम लोगों ने contraversy में डाल दिया है इसने हल पांडे ने four answer लिखा है अब ये 24 का है अच्छा 24 का ही है रागाउने four answer दिया है aspsk ने four answer दिया है तो aspsk ने four answer दिया है अब ये question number नहीं डाले है बहुत दिक्कत वली बात पैदा कर दिया है अच्छा यास P.S.K. ने 23 का answer दिया है रागो ने किसका answer दिया है रागो ने भी नहीं answer डाला है question number नहीं डाला है answer के वल टाइप किया है इसने हल एक मिनट हम चेक किये ले रहे हैं पहले वाला question हाँ फूर्थ answer दिया है तो रागो तुमने फूर्थ का answer दिया है या 24 का answer दिया है या 23 का रागो रागो जल्दी बताइए आपने किसका answer दिया है रागो 24 का answer दिया है या 23 का तुमारा है रागो ने 24 का दिया है तो ये रागो ने अपना खाता खोल लिया है रागो ने अपना खाता खोल लिया है इसने हल ने का कि हमने नहीं जौब दिया है और देखते हैं कौन बनेगा champion बहुत चलिए और अरफा असन ने कहा है एसजी चंडेल ने नहीं दिया है चंडेल ने दिया है answer चलिए आगे देखते हैं question number 25 आपकी skin पर आ रहा है तो 24 का fourth answer सही है question number जरूर डालिए question number बगएर आप नहीं चेक करेंगे जिसने question number नहीं डाला है उसका answer माने नहीं होगा इसलिए question number जरूर डालिए question number 25 आपकी skin पर आ चुका है और देखते हैं कौन बनेगा champion और नविता तुमारा answer गलत आ चुका है नविता का answer गलत है क्योंकि question number 25 का fourth answer सही है और देखते हैं 25 का सबसे पहले किस ने दिया है आरफाहसन का answer आया है नहीं सबसे पहले 25 का आरफाहसन का answer आया बेरी गुट आरपाहसन जıtनी तारीप करो तनी कम अर्पा हसन चार पॉइंट हो चुके है और नविता के भी चार पॉइंट हो चुके है और देखते हैं कौन बनेगा चंपियन Very good सभी के ऐंसर सही है नविता का किवल ऐंसर घलत आया है 25 का बागि सब के सही है 25 का फूर तैंसर सही है Question number 26 आपकी स्कीन के सामने है अगर जो आपको विजेता बनना है तो आपको जम करके मेहनत करनी पड़ेगी लग करके मेहनत करनी पड़ेगी और मुकाबला करना पड़ेगा किसका स्नेल का मुकाबला यह सरी इजाज का मुकाबला करना पड़ेगा Question number जरूर डालिए Question number 26 Question number 26 का fourth answer सही है Question number 26 का fourth answer सही है SQ चंडेल तुमारा answer गलत है रागो गलत answer है Fourth answer क्योंकि सही है बुस्राइजार सही answer है और नंदिता तुमारा answer गलत है 26 का और answer सबसे पहले किस ने दिया 26 का मौना नागर ने सबसे पहले answer दिया उसके बाद नीता चोपला का आया है उसके बाद प्राणजल सिंग का आया है तो मौना नागर के 3 पॉइंट हो चुके है मौना नागर के 3 पॉइंट हुए है क्योंकि यस यस कॉस्चन का पॉइंट मौना नागर के खाते में जा रहा है और बहुत जल्दी आप करिए फास्ट एंसर दीजिए और चंपियन बनिए किस में किती दम है पूरी थाकत दिखाईए और मैज को बहुत ही काटे की टकर की तरफ ले जाए और काटे की तकर की तरफ ले जा सकते हो अभी छमता है तुम लोगों में क्योंकि 27 कोस्चन आचुका है क्योंकि 27 आपकी स्कीन पर आचुका है क्योंकि 27 का थर्ड अँंसर सही है इस्लिहल पांडे तमारा Oreo गलत है नविता अंसर तमारा गलत है रागव गलत एंसर है क्योंकि 27 का 3rd एंसर सही है और 3rd एंसर सबसे पहले किस ने दिया है इजाज ने दिया है बेरिगो 27 का 3rd एंसर सही है और इजाज ने सही एंसर दिया है इजाज के 10 पॉइंट हो चुके है अगर जंग आपको जीतना है और तो आपको अच्छी मेहनत करके लग करके कंटीशन को देना होगा जुट करके क्योंकि विजेता बनने के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी आपको प्रियास करने पड़ेंगे और वो भी बहुत ही तगड़ी प्रियास करने पड़ेंगे तो 27 नमबर का 3rd answer सही है जिर लोगों ने 3rd answer दिया उनका सही तो question number 28 आपकी स्कीन पर आपके लिए question number 28 आपकी स्कीन पर आपके लिए आचुका है 28 question देखते हैं कौन बनेगा champion 28 question आपकी स्कीन पर आचुका है कौन बनेगा champion और देखते हैं कि Saturday के champion क्या करते हैं आज Saturday के champion क्या करते हैं आज हमें देखना पड़ेगा तो question number 28 का 1st answer सही है और 1st answer किस-किस ने दिया है जरा मुझे चेक करना है तो 28 आरफ आशन गलत answer नीता चुपडा ने मारी बाजी नीता चुपडा तुमारे 3 पॉइंट हो चुके है आज 3 पॉइंट हो चुके है very good score सुन लेजे रागाव का 1 पॉइंट डंधिता का 1 पॉइंट जितिस का 1 पॉइंट नविता के 4 पॉइंट है और मोलानागर के 3 पॉइंट प्राणजर्व का 1 पॉइंट नीता चुपडा के 3 पॉइंट और अर्पा असन के 4 पॉइंट और इजाज के 10 पॉइंट हो चुके है ये आज की स्टूरी चल लही है competition है जिसका लेखा जोका है और जितने भी लोग नए है वो चैनल को subscribe कर ले और वीडियो को सभी लोग like कर ले और वीडियो को अपने अपने group में share कर ले क्योंकि जब like करते हो तो हमें पता लग जाता है कि मैं जो पढ़ा रहा हो उससे तुम लोग खुश हो या नहीं हो अगर नहीं हो तो जरूर dislike करना और अगर जो हो तो like करना, यह मतलब हमने दोनों option खुले रखे हैं, अगर जो आपको प्रसंदारा है, तो like करिए, नहीं प्रसंदारा है, निये संकूस्ट, dislike करिए, जैसे हमको भी ऐसास हो, तो चलिए question number 28 का first answer सही है, question number 29, अब हमको विजेता की तरफ लिये जा रहा है, question, क्योंकि यह question, हमको दोनों question अब विजेता की तरफ ले जाएंगे, question number 29, आपकी screen पर है, और पिछले वीक का record, कौन कौन champion बने थे, वो मैंने publish कर दिया है, very good, very good, प्रांजल तुमारा answer गलत हो चुका है, नीता चोपडा गलत एंसर, अरफा हसन गलत एंसर हो चुका है, तुमारा प्रांजल गलत एंसर है, और इसनियल सही एंसर, RPS के सही एंसर, तो 29 का second answer सही है, आप देखते है, question number 29 का second answer किस ने दिया है, किसनलार मिस्ता क्रासेश चैनल पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है, चैनल को सब्क्राइब कर लीजे, वीडियो को लाइक कर लीजे, और वीडियो को अपने अपने ग्रुप में जरूर सेयर कर ले, question number 29 का इजाज का answer सही आया है, इजाज के बाद में नंदिता का सही आया है, रोहन गोवित का सही आया है, असली टककर, जबजस्ट टककर, इजाज के 11 पॉइंट हो चुके हैं, इजाज के 11 पॉइंट हो चुके हैं, और अब जो पॉइंट आ रहा है, अगला question जो है, हमको आज का champion दिला देगा, कौन रहेगा champion, ये तो आपको मालूम हो चुका है, क्योंकि मैच आज का एक तरफा गया है, कोई संगर्स नहीं रहा है, और फार्मिल्टी के लिए question number 30, लेकिन serious आपको करना है, नीट को देखते विए, हिम्मत को नहीं हालना है, और देखते हैं, इस question के लिए इजाज को कौन रोकता है, देखते हैं, इस question के लिए, इजाज को कौन रोक पाता है, किस में दम है, किस में छपता है, किस ने कितनी अच्छी तयारी की है, और इस टाइप का माहौल, YouTube के इतिहास में पहली बार, नीट के लिए, और question number 30, 30 का third answer सही है, अब देखत question number 30 का third answer सबसे पहले किस ने दिया है, question number 30 का third answer, इजाज का आया है, very good इजाज, तो इजाज ने फिर से एक बार champion बन चुकी है, इजाज सबसे पहले इस question का जवाब दिये है, और आज की champion भी बन चुकी है, इजाज जितनी जितना हम तो है thank you दें, उतना कम है, क्योंकि लग लगातार आप अच्छा खेल लही है, लगातार अच्छा खेल लही है, देखे एक बार champion बनना तो आसान होता है, लेकिन champion के रास्ते को maintain बनाये रखना, top को maintain बनाये रखना very very tough होता है, बहुत tough होता है, एक बार champion बनना आसान होता है, लेकिन champion एक बार नहीं, इस बात का इत हास गवा है आप कई बार चंपियन बनी है और अपने टॉप को लगातार मेंटेन बना रखी है इससे बड़ी बात और कुछ नहीं हो सकती है और सभी ने अच्छा खेला सभी ने अपने अपने ताकत लगाई जोड लगाया और एक बात थम तुम लोगों को कहना चाहेंगे कि इस बात को जरूर मेरी मान लेना एक बात थम तुम लोगों को कहना चाहेंगे कि NCRT जहां तक मुझे लग रहा है कहीं न कहीं थोड़ी कमजोर है इसलिए NCRT को आप और अच्छे से पढ़ें और जिस तरीके से इजाज पुराने कोस्चन सीरीज में जो मैंने करवा दिया है मास्टर सीरीज या चलेंजर सीरीज जिस प्रकार से इजाज लगातार मेहनत कर रही है कोस्चनों को रिवाइस कर रही है ठेक उसी प्रकार से आप लोग भी कोश्चनों को रिवाइस करिए और जो कोश्चन तुमको डाउट लगते हैं आप लिखते रहिए हम उन कोश्चनों के आपको जवाब देंगे ठीक है? तो लग जाईए, जुट जाईए क्योंकि एक एक दिन एक एक दिन तो बहुत हो गया एक एक सेकेंड बहुत ही मुलिवान है दुनिया से नाता तोड़िये किताबों से नाता जोड़िये और नीट में एक सीट पाईए इस फार्मूले पर चलें और सभी को हमारी तरफ से फिर से एक बार बेस्ट आप लग चैलेंजर सीरीज के लिए पहले से दे रहा हूँ लग जाईए जुट जाईए क्योंकि चैलेंजर सीरीज में आपको टापिक भी मालूम है मैंने बता दिया है वीडियो के माद्यम से जिन लोगों ने नहीं देखा है वो देख लें और चैलेंजर सीरीज का चैप्टर खूब कसके लग करके तयार करिए और ये सोच के तयार करिए कि इस चैप्टर से अगर कोश्चन आता है तो हमारा सही होगा और सारे कोश्चन NCRT बुक के ही हैं बाहर से मैंने नहीं लिया है इसलिए आपको लगना चाहिए सभी को थैंक्चो और इसी के साथ हम बंद कर रहे हैं क्लास